बच्चों, हम बारहवीं कक्षा की गणित की पाठ्य पुस्तिका का अध्याय तीन मैट्रिक्स पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज हम उदाहरणों पर विचार करेंगे। तो हम इससे पहले के भागों में मैट्रिक्स को अच्छे से समझ चुके हैं, उसके प्रकारों को देखा, गुणन को देखा, योग को देखा और बाकी की थ्योरी जितनी भी थी हम कंप्लीट कर चुके हैं पीछे के भागों में। तो उदाहरण हम लेते हैं। देखिए, पहला उदाहरण क्या कहता है बच्चों। पहला उदाहरण कहता है कि तीन फैक्ट्रियां हैं, फैक्ट्री फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, जिसमें कुछ पुरुष तथा महिला कर्मी कार्य कर रहे हैं। ठीक है, फिर निम्नलिखित सूचना पर विचार कीजिए। देखिए सूचना क्या कहती है। फर्स्ट जो फैक्ट्री है उसमें तीस पुरुष कर्मी हैं और पच्चीस महिला कर्मी। ठीक है, सेकंड नंबर की जो फैक्ट्री है उसमें पच्चीस पुरुष कार्य कर रहे हैं और इकतीस महिलाएं कार्य कर रही हैं बच्चों। थर्ड जो फैक्ट्री है सत्ताईस पुरुष और उनतीस महिला कर्मी यहाँ पर कार्य कर रही हैं। पूछा क्या गया है, उपयुक्त सूचना को तीन बाई टू यानी कि तीन पंक्ति आपकी कोटि दी गई है, तो तीन पंक्ति और ये है आपके स्तंभ, तो तीन बाई दो आव्यूह में निरूपित कीजिए। ठीक है, बिल्कुल करेंगे। आगे कहता है तीसरी पंक्ति और दूसरे स्तंभ वाली प्रविष्टि क्या प्रकट करना चाहती है ये भी बताएं। तो देखिए हम क्वेश्चन को कैसे करेंगे बच्चों। पहले तो एक मैट्रिक्स बनाते हैं जो तीन बाई दो का होगा। तो एक मैट्रिक्स ए की कल्पना करते हैं, ए की कल्पना करें जिसमें तीन तो आपके पंक्तियां हो जाएंगी और स्तंभ हो जाएंगे दो। तो पंक्तियों की बात करें तो पहली पंक्ति देखिए, पहली पंक्ति तीस और पच्चीस बन जाएगी। ये तीस, यहाँ पर हम पुरुष रखेंगे, यहाँ पर पुरुष यानी कि मेल, और आगे लिख देंगे फीमेल। ठीक है, फीमेल कितनी, ट्वेंटी फाइव यहाँ पर। फिर यहाँ पर ट्वेंटी फाइव पुरुष हैं तो ट्वेंटी फाइव पुरुष इस पंक्ति में आ जाएंगे, इकतीस महिलाएं हैं, इनका रिप्रेजेंटेशन ऐसे कर देंगे। आगे देखिए सत्ताईस पुरुष हैं तो सत्ताईस पुरुष और फिर महिलाएं हैं ट्वेंटी नाइन। ये लीजिए बन गया आपका मैट्रिक्स। कितनी कोटि है, आर वन, आर टू और आर थ्री, तीन पंक्तियां हो चुकी हैं और आपके स्तंभ सी वन और सी टू, दो स्तंभ आपके हो चुके हैं। तो तीन बाई दो का ये मैट्रिक्स आपका निकल कर आ गया बच्चों। तो इस तरह से आप इसका आंसर दे देंगे। आपसे पूछा गया है कि तीसरी पंक्ति, देखिए तीसरी पंक्ति ये रही आर थ्री, तीसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ का अवयव कौन सा है, उनतीस, उन तो ये प्रविष्टि क्या प्रकट करती है, तो बच्चे इसका आंसर देंगे कि ये जो तीसरी पंक्ति और दूसरे स्तंभ वाला जो मान है ट्वेंटी नाइन जो प्रविष्टि है वो किसको बताती है, फीमेल को, यानी कि महिला कर्मी को। यहाँ पर कौन सी आर वन किसको रिप्रेजेंट करती है, फर्स्ट कम आपकी जो कंपनी थी उसको, second company and third company, यानी कि थर्ड फैक्ट्री हो गई आपकी। थर्ड फैक्ट्री में कार्य करने वाली महिला कर्मी की सूचना देती है कौन सी प्रविष्टि, जो दूसरे स्तंभ और तीसरी पंक्ति में उपस्थित है। तो ये आप इसका आंसर दे देंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा।
अगला उदाहरण कहता है, यदि किसी आव्यूह में आठ अवयव हैं तो इसकी संभव कोटियां क्या हो सकती हैं। अवयवों की संख्या कितनी बताई आव्यूह में? आठ। तो आप लिखेंगे हल के अंदर सबसे पहले अवयवों की संख्या कितने हैं? आठ अवयव हैं। संभव कोटियां देखिए आठ में किस किस का भाग जाता है उससे हम प्राप्त कर लेंगे। आठ में किसका? एक का भाग जाता है, एक का तो सब में जाता है तो आठ में जाता है, तो वन बाई एट पहली कोटि। फिर दो का भी पूरी तरह से भाग चला जाता है तो अगली कोटि दो, कितनी बार किससे गुणा करें कि आठ आ जाए, अवयव आठ हो जाए, चार से, तो टू बाई फोर दूसरी कोटि। अब आठ में किसका भाग जाएगा आगे? चार का जाएगा, तो आप कहेंगे चार बाई कितनी बार? दो बार, तब जाके आठ बनेगा, चार इंटू फोर इंटू टू। तो ये चार पंक्तियां दो स्तंभ वाली कोटि, ये कोटि और ये कोटि अलग अलग हैं बच्चों। इसमें कितने पंक्तियां हैं? दो पंक्तियां, स्तंभों की संख्या चार है, जबकि हम बदल देते हैं तो चार पंक्तियां बन जाती हैं और आपके दो स्तंभ बन जाते हैं, दोनों मैट्रिक्स भिन्न भिन्न आएंगे इन कोटियों से। आगे आपका आ जाएगा आठ बाई एक, यानी कि आठ तो आपकी पंक्तियां हैं और एक आपका स्तंभ है। तो ये संभव कोटियां जो हैं बच्चों की कितनी प्रकार की बनी? चार। ये आप आंसर दे देंगे कि संभव कोटियां चार प्रकार की बन सकती हैं, one by eight, two by four, four by two and eight by one. Next question पर चलते हैं, क्या कहता है बच्चों, उदाहरण संख्या तीन देखिए। एक ऐसे तीन बाई दो आव्यूह की रचना कीजिए जिसके अवयव ए आई जे, अवयव को किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चे? ए आई जे से रिप्रेजेंट करते हैं। ए आई जे की वैल्यू कितनी हो जाए इसके द्वारा दी जाए। ठीक है, थ्री बाई टू, पहले तो किसी मैट्रिक्स की कल्पना करते हैं जो थ्री बाई टू का होगा। थ्री बाई टू का मतलब तीन पंक्तियां, तो A one, A one one, A one two, दो स्तंभ लेने हैं तो दो ही स्तंभ आएंगे, पंक्तियां तीन आएंगी, तो कौन सा अगली पंक्ति कौन सी हो जाएगी? दूसरी, स्तंभ पहला, फिर पंक्ति तीसरी, स्तंभ पहला। यहाँ पर अगला अवयव क्या बनेगा? पंक्ति दूसरी और स्तंभ कौन सा? दूसरा, तो ए टू टू हो जाएगा। ये वाला कौन सा बनेगा आपका? आपकी पंक्ति कौन सी होगी? तीसरी, और स्तंभ कौन सा? दूसरा। तो इस तरह से ये छह अवयव आपको प्राप्त करेंगे। तब तीन पंक्तियां देखिए, आर वन, आर टू और आर थ्री, सी वन और सी टू। आप इसको क्या बोलेंगे? थ्री बाई टू। आपसे थ्री बाई टू का आव्यूह पूछा है तो आपको ये अवयव फाइंड आउट करने पड़ेंगे। कौन कौन से? A one one, A one two, A two one, A two two, A three one and A three two. A I J अवयव को बोला जाता है, तो मैंने अलग अलग अवयव लिख दिए। अब इन अवयवों का मान निकाल लेंगे और अब इनकी जगह पर पुट कर देंगे। तो देखिए किस तरह से निकाल सकते हैं बच्चे।
आपको ए आई जे की वैल्यू क्या दी गई है, A I J equal to one by two, फिर मोड लगाया हुआ है वन माइनस थ्री जे और ये मापांक आपका क्लोज कर दिया। ठीक है, ए वन वन की वैल्यू निकालते हैं, वन बाई टू अपनी जगह रहेगा। ये क्या है आपका, पहले आई, आई की जगह आई की वैल्यू रखेंगे, आई की वैल्यू कितनी है यहाँ पे वन, अगला अवयव क्या है J, one minus three into one. देखिए बच्चों थ्री इंटू वन कितना, माइनस का थ्री और ये प्लस का वन कैलकुलेट होके क्या बनेंगे माइनस का टू, और माइनस टू के मापांक लगा हुआ है तो क्या बन जाएगा टू, और टू से टू को डिवाइड करेंगे तो कैलकुलेशन क्या बनेगी आपकी वन निकल कर आएगा ये अवयव। ठीक है, अगला अवयव देखते हैं कौन सा अवयव, A one two. A one two की वैल्यू निकालते हैं वन बाई टू मापांक, आई की वैल्यू कितनी हो गई अब वन और जे की वैल्यू कितनी हो गई टू, तो आई की जगह वन पुट कर देंगे, माइनस थ्री, थ्री इंटू क्या कर देंगे जे की वैल्यू टू, तो यहाँ पर टू आ जाएगा। थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा बच्चों का सिक्स, वन माइनस सिक्स कैलकुलेशन में कितना आएगा माइनस फाइव, लेकिन माइनस फाइव के क्या लगा हुआ है मापांक, तो आप कहेंगे माइनस फाइव के तो मापांक लगा हुआ है और नीचे में टू है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, तो फाइव बाई टू हो जाना है बच्चों। अगला अवयव देखिएगा ए टू वन, यानी दूसरी पंक्ति पहले स्तंभ वाला अवयव, ये अवयव, तो इसमें आई की वैल्यू कितनी हो जाती है टू और जे की वैल्यू कितनी हो जाती है वन। पुट करते हैं वन बाई टू, मापांक लगाया, आई की जगह कितना आ गया टू माइनस थ्री, जे की वैल्यू कितनी आई वन। तो आप देखते हैं ये थ्री ये टू, तो माइनस वन बचेगा, माइनस वन के मापांक लगेगा प्लस का वन हो जाएगा, देन एलिमेंट आपका वन बाई टू बन जाएगा बच्चों कैलकुलेशन में। आगे देखिएगा अगला अवयव आपका A two two, A two two निकालेंगे तो वन बाई टू बाहर में, आई की वैल्यू कितनी हो गई आपकी टू और माइनस थ्री, जे की वैल्यू कितनी हो गई टू। आप इस तरह से थ्री टू जा सिक्स, माइनस का सिक्स प्लस का टू माइनस का फोर माइनस का फोर के मापांक लगेगा तो क्या हो जाएगा माइनस फोर पे मापांक प्लस बन जाएगा और नीचे में कितना है टू से डिवाइड हो रहा है तो फोर अपॉन टू इज टू, ये एलिमेंट आपका बच्चों आ जाएगा टू। आगे आपका A, A one one find out कर लिया और ए टू टू तक फाइंड आउट कर लिया, A three one find out करते हैं। देखिए वन बाई टू मापांक लगाया, आई की जगह कितना आ गया थ्री, इस बार आई थ्री है और जे वन है तो minus three into J, J की value one equal to one by two, three minus three zero into में क्या आएगा जीरो और जीरो आएगा तो ये वैल्यू जीरो बन जाएगी। ए थ्री टू वैल्यू निकालेंगे, A three two one by two बाहर में मापांक I minus three J, I की वैल्यू कितनी दिखाई दे रही है थ्री माइनस आपका थ्री इंटू जे और जे की वैल्यू कितनी है टू, तो कैलकुलेट करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स माइनस का सिक्स और ये प्लस का थ्री माइनस थ्री आएगा। माइनस थ्री पे मापांक लगा हुआ है, प्लस थ्री बन जाएगा। प्लस थ्री में टू से डिवाइड करेंगे तो थ्री बाई टू। तो देखिए बच्चों आपका जो मैट्रिक्स निकल कर आएगा वो क्या निकल कर आएगा, एलिमेंट्स आपके सामने हैं, इनको अपन लिख देते हैं। देखिए मैट्रिक्स क्या बना आपका, ए ए जो मैट्रिक्स बना ये पहला अवयव A one one, A one one की जगह आपने वैल्यू निकाली हुई है कितनी है वन। फिर आपका A one two, A one two value कितनी है फाइव बाई टू आपकी है। फिर A two one, A two one कितना आया आपका वन बाई टू आया, यहाँ से देख लीजिए। फिर A two two, A two two कितना आया बच्चों का टू आया। फिर ए थ्री वन कितना आया जीरो आया, तो बच्चों ने यहाँ जीरो रख दिया। और ए थ्री टू की वैल्यू कितनी आई थ्री बाई टू, तो ये एलिमेंट हो गया थ्री बाई टू। ये लीजिए आपका मैट्रिक्स, आपने सारे एलिमेंट्स निकाल कर यहाँ पर रख दिए हैं। कितने बाई कितने का आया थ्री, तो इसमें पंक्तियां हैं, तीन पंक्तियां हैं और स्तंभ कितने हैं दो, तो तीन बाई दो का ये मैट्रिक्स, ऑर्डर का मैट्रिक्स आपके सामने है बच्चों। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं स्टूडेंट्स। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला कहता है कि यदि इसके बराबर ये हो तो A B C X Y और जेड के मान प्राप्त कीजिए। बच्चों देखिए यहाँ पर आपको बताया गया था कि दो मैट्रिक्स बराबर कब होते हैं। एक तो उनकी कोटियाँ समान होनी चाहिए पहली बात। दूसरी बात संगत अवयव बराबर होने चाहिए, यानी A I J equal to B I J. A I J मैं इनको बोल रहा हूँ, दूसरे मैट्रिक्स के अवयवों को बी आई जे बोल रहा हूँ। ए वन वन के बराबर B one one, A one two के बराबर B one two, A one three के बराबर बी वन थ्री। ये फिर आपका कौन सा दूसरी पंक्ति स्टार्ट होगी, तो क्या अवयव को क्या बोला जाता है बच्चे ध्यान रखेंगे, इसको बोला जाएगा दूसरी पंक्ति पहला स्तंभ। तो A two one equal to B two one होना चाहिए। आपके सामने है माइनस सिक्स ये है तो माइनस सिक्स ये दिया हुआ है। दूसरी बात यहाँ पर यह अवयव कौन सा बोला जाएगा आपका, आपका दूसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ A two two equal to B two two होना चाहिए। ए माइनस वन की वैल्यू माइनस तीन के इक्वल होनी चाहिए। ये वैल्यू जीरो, ये किसके बराबर, ये इस अवयव को क्या बोला जाएगा, दूसरी पंक्ति और तीसरा स्तंभ, तो A two three, A two three बोलेंगे तो बी टू थ्री के इक्वल होना चाहिए। तीसरी पंक्ति में इसको बोलेंगे क्या, ए थ्री वन, तो ये बी थ्री वन के इक्वल होना चाहिए। और ये यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका तीसरी पंक्ति दूसरा स्तंभ, तो ए थ्री टू, तो बी थ्री टू के इक्वल होना चाहिए। आप देख रहे हैं माइनस इक्कीस यहाँ है, माइनस इक्कीस यहाँ है, अलग अलग तो हो ही नहीं सकता अगर दोनों बराबर हैं तो। और ये कौन सा अवयव है, तीसरी पंक्ति तीसरा स्तंभ ए थ्री थ्री, तो बी थ्री थ्री के बराबर होना चाहिए। देखिए दोनों जगह जीरो है, अगर ऐसा कुछ अलग अलग यहाँ पर जीरो होता और यहाँ पर पाँच होता तो ये बराबर हो ही नहीं सकते थे। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैट्रिक्स बराबर होंगे तो उनके संगत अवयव क्या होंगे बच्चों, बराबर होने चाहिए दोनों मैट्रिसेस के। तो यहाँ इस थ्योरी से अपन बात करेंगे हल के अंदर।
देखिए ए वन वन यानी कि x plus three equal to क्या होना चाहिए, जीरो, ये बी वन वन। तो यहाँ से आप बता सकते हैं x equal to minus three, ये वैल्यू x की फाइंड आउट कर ली, आपको x की वैल्यू पूछी गई थी। फिर z प्लस फोर यानी कि ए वन टू, तो ये किसके बराबर होना चाहिए, बी वन टू के। तो आप कहेंगे कि z प्लस फोर बराबर है छः के, तो z इक्वल टू कितना आएगा, देखिए चार उधर में जाके छः में से घटेगा तो कितना बचेगा, दो। आगे देखिएगा y की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, आप देखेंगे कि three two y minus seven आपका एलिमेंट है, ये इक्वल होगा थ्री वाई माइनस टू के, थ्री वाई माइनस टू के। इम्प्लाइज दैट बच्चों थ्री वाई को मैं इधर में ले आऊँ तो कितना हो जाएगा, two y minus three y is minus y, seven को उधर में ले जाऊँ तो सेवन प्लस का हो जाएगा और माइनस टू है तो आप देखेंगे इक्वल टू कितना आएगा, फाइव आएगा प्लस का, लेकिन इधर माइनस वाई है तो माइनस उधर में मल्टीप्लाई होगा तो इधर प्लस हो, दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा y इक्वल टू फाइव। तो y की वैल्यू बच्चों ने कितनी फाइंड आउट कर दी, फाइव। आगे आपने एक्स वाई जेड की वैल्यूज फाइंड आउट कर ली हैं। अब ए बी सी की बारी, देखिए माइनस सिक्स तो माइनस सिक्स के बराबर है, यहाँ तो बराबर रखने का कोई मतलब ही नहीं है, ये तो अचर राशि है। ए माइनस वन बराबर minus three, A minus one बराबर माइनस थ्री, वन उधर में जाएगा तो A equal to minus two बचेगा बच्चों, वन प्लस का हो जाएगा, माइनस थ्री से कैंसिल आउट होके माइनस टू बना देगा, तो ए की वैल्यू बच्चों ने निकाल ली माइनस टू। ठीक है, बात करते हैं जीरो, जीरो बराबर क्या होना चाहिए, टू सी प्लस टू, तो टू सी प्लस टू लिख देंगे, टू इधर में आएगा तो टू सी इक्वल टू कितना हो जाएगा minus two, C equal to two से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन, सी की वैल्यू बच्चों ने कितनी फाइंड आउट करी माइनस वन। अब बारी आई बी की, तो two b plus four equal to b minus three होना चाहिए, तो यहाँ से थोड़ा सा मैं उसको ऊपर कर देता हूँ, देखिएगा आप देख पा रहे होंगे कि टू बी प्लस फोर ये एलिमेंट इस एलिमेंट के इक्वल होगा, equal to b minus three आपका हो जाना है। बी लेफ्ट साइड में आएगा माइनस का हो जाएगा, टू बी प्लस का है तो यहाँ बी बचेगा, फोर को राइट साइड में भेजेंगे, minus three minus four, four minus का हो जाएगा। Then value of b equal to कितना आएगा बच्चों, बी की वैल्यू जो है आपकी, बी की वैल्यू बच्चों की आ जाएगी यहाँ से minus three minus four calculate होके कितने बनेंगे माइनस सेवन। तो बच्चों ने देखा इस प्रकार से आप ए बी सी और एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। अगला एग्जाम्पल देखिए क्या कहता है, अगला एग्जाम्पल कहता है कि ये मैट्रिक्स इसके इक्वल है, तो वही चीज़ यहाँ पर अपनी फॉलो करनी है। आपको ये element A one one B one one के इक्वल दिखाई देगा, तो यहाँ से एक इक्वेशन बनेगा। तो हम कितनी इक्वेशन बनती हैं देखते हैं। हल में आप पहली इक्वेशन बनाएंगे two A plus B equal to four होना चाहिए संगत अवयवों को बराबर करने से, ठीक है। इसको समीकरण एक नाम दे देते हैं, आगे काम आएगी। ए माइनस टू बी बराबर minus three, A minus two B equal to हो जाएगा माइनस थ्री, इसको दूसरी इक्वेशन नाम दे देते हैं। यहाँ पर फाइव सी माइनस डी इसके इक्वल होना चाहिए, तो five C minus D equal to eleven हो जाना चाहिए। इसको फोर्थ इक्वेशन नाम दे दे, थर्ड इक्वेशन नाम दे देते हैं। आगे देखिए four C plus three D, four C plus three D equal to twenty four, इसको फोर्थ इक्वेशन नाम दे देते हैं बच्चों। इस तरह से कर देंगे। अब देखिए इनको सॉल्व आउट करेंगे तो मैं फर्स्ट इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो टू बी हो जाएगा और टू बी प्लस का होगा, ये माइनस का टू बी है, दोनों को क्या कर दूंगा प्लस कर दूंगा तो बी हट जाएगा, ए का वैल्यू आ जाएगा। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं सेकंड इक्वेशन में ऐड करना चाहता हूँ two time of first equation, ऐसा करना चाहता हूँ बच्चों, ऐसा करना चाहता हूँ। तो सेकंड इक्वेशन देखिए आपकी कितनी होगी, यहाँ पर मैं लिखता हूँ सेकंड इक्वेशन आपकी है A minus two B equal to minus three, two से मल्टीप्लाई फर्स्ट को करके लिखूंगा तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर फोर ए हो जाएगा, यहाँ पे प्लस का टू बी हो जाएगा और फोर टू जा कितना हो जाएगा एट हो जाएगा। दोनों को प्लस करेंगे ये कट जाएगा बच्चों, फोर ए एंड ए कितना हो जाएगा फाइव ए लेफ्ट साइड में आएगा, एट और माइनस थ्री कैलकुलेट होके दोनों ऐड होंगे तो कितना बनेगा फाइव। तो बच्चे कहेंगे ए की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों की, फाइव डिवाइड करेगा फाइव को तो वन टाइम कर देगा तो ए इक्वल टू वन आ गया। ए इक्वल टू वन का मान समीकरण एक में रख दो या दो में रख दो, चलिए एक में रख देते हैं। एक की जगह क्या रखा, एक रखा, तो two plus B plus four, two उधर जाके फोर में से माइनस होगा तो टू ही बच जाएगा, तो बी इक्वल टू बच्चों का कितना आ जाता है टू। तो आपने इस तरह से बच्चों ए और बी को कैलकुलेट कर लिया। अब सी और डी इन दोनों इक्वेशन से कैलकुलेट हो जाएंगे, कैसे करेंगे देखिएगा। आप ऐसा कीजिए कि फोर में ऐड कर दीजिए three time of third equation को, इम्प्लाइज दैट देखिए उसके बाद क्या होता है, फोर इक्वेशन है four C plus three D equal to twenty four students, और थ्री से मल्टीप्लाई किया इसको तो ये फिफ्टीन सी हो जाता है, थ्री से मल्टीप्लाई किया माइनस का थ्री डी हो जाता है, थ्री से मल्टीप्लाई किया थर्टी थ्री हो जाता है। बच्चे इसको ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो ये तो आपका कैंसिल आउट हो जाएगा, फोर सी और फिफ्टी फिफ्टीन सी नाइनटीन सी आपका हो जाने वाला है, और यहाँ पे फोर थ्री सेवन और टू प्लस थ्री कितना फाइव, तो नाइनटीन को डिवाइड करेंगे फिफ्टी सेवन को नाइनटीन से तो बच्चों का कितना निकल कर आएगा थ्री। तो सी का वैल्यू यहाँ से क्या मिल जाने वाला है बच्चों को थ्री। तो देखिएगा C equal to calculate होके कितना आया थ्री, और जैसे ही सी की वैल्यू थ्री आपके पास आ जाती है आप फर्स्ट थर्ड इक्वेशन में रख दीजिए, यहाँ थ्री रखेंगे तो फाइव थ्री जा कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और फिफ्टीन डी उधर में जाएगा, इलेवन इधर में आएगा, तो d equal to fifteen minus eleven it means four. आप कैलकुलेट कर सकते हैं डी इक्वल टू कितना आएगा बच्चों का फोर। तो आपने ए बी सी डी की वैल्यूज फाइंड आउट कर ली स्टूडेंट्स। तो बच्चों इस तरह के क्वेश्चंस आपके हैं 3.1 में। आप आगे देखेंगे 3.1 में भी यही सेम क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं इसी टाइप से, तो हम आगे के भाग में उनको करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।